बहुब्रह्मांड का सिद्धांत आधुनिक ब्रह्मांड विज्ञान के सबसे आकर्षक और अस्थिर विचारों में से एक। यह सुझाव देता है कि हमारा ब्रह्मांड अकेला नहीं है। संभावित रूप से कई, शायद अनंत संख्या में ब्रह्मांड हो सकते हैं, जिनमें भौतिक गुण अलग अलग हो सकते हैं। हालाँकि यह विचार आधुनिक विज्ञान के लिए अपेक्षाकृत नया है, लेकिन यह हज़ारों सालों से प्राचीन हिंदू ब्रह्मांड विज्ञान का एक मौलिक हिस्सा रहा है। हिंदू शास्त्रों, जैसे कि वेदों में, जिनके बारे में माना जाता है कि वे पाँच हज़ार ईसा पूर्व से छब्बीस हज़ार ईसा पूर्व के बीच के हैं, में कई घटनाओं का वर्णन है जो बहुब्रह्मांड के आधुनिक सिद्धांत के अनुरूप हैं। आज हम प्राचीन शास्त्रों में बहुब्रह्मांड का वर्णन करने वाली कुछ घटनाओं पर नज़र डालेंगे। सबसे आकर्षक बात यह है कि उस समय यह आधुनिक अवधारणा को कितनी अच्छी तरह से समझाया गया था। हिंदू धर्म चक्रीय समय की अवधारणा भी प्रस्तुत करता है, जहाँ घटनाएँ अंतहीन रूप से दोहराई जाती हैं। यह विचार असामान्य लग सकता है, लेकिन यह उस सिद्धांत के अनुरूप है कि समान पृथ्वी और घटनाएँ अन्य ब्रह्मांडों में एक साथ मौजूद हो सकती हैं, अर्थात कोई व्यक्ति कहीं और उसी क्षण का अनुभव कर सकता है। उदाहरण के लिए, आप रामायण, महाभारत या अन्य ऐतिहासिक घटनाओं को एक अलग ब्रह्मांड में जी रहे हो सकते हैं, भले ही आप यहाँ अपना जीवन जी रहे हों। विज्ञान और वैदिक शास्त्रों दोनों के अनुसार ये समानांतर अनुभव संभव है। रामायण एक प्राचीन संस्कृत महाकाव्य भगवान राम की कहानी कहता है, जो भगवान विष्णु के अवतार हैं। जब भगवान राम का धरती पर अवतार समाप्त होने के करीब था, उन्होंने यम मृत्यु के देवता को बुलाया, लेकिन यम अयोध्या में प्रवेश नहीं कर सके, क्योंकि हनुमान, जिन्होंने राम से मृत्यु को दूर रखने का व्रत लिया था, द्वार की रक्षा कर रहे थे। घटनाओं की निरंतरता सुनिश्चित करने के लिए राम ने अपनी अंगूठी धरती की एक दरार में गिरा दी और हनुमान से उसे वापस लाने को कहा। हनुमान आकार में सिकुड़ कर दरार का पीछा करते हुए पाताल लोक पहुँचे, जहाँ उनकी मुलाकात नागराज वासुकी से हुई। वासुकी ने जीवन और मृत्यु के चक्र को एक अंगूठियों के पहाड़ का उपयोग करके समझाया, जिनमें से प्रत्येक एक समय चक्र या काल चक्र का प्रतिनिधित्व करता है। ये चक्र कई समानांतर ब्रह्मांडों में फैले होते हैं, जहाँ राम के अवतार बार बार होते रहते हैं। हनुमान ने महसूस किया कि राम की अंगूठी इन चक्रों की अंतहीन पुनरावृत्ति का प्रतीक है। वासुकी ने हनुमान को बताया कि राम के अवतार विभिन्न ब्रह्मांडों में जारी रहेंगे और जब हनुमान वापस आए तो यम ने राम का जीवन ले लिया, हनुमान की अनुपस्थिति में चक्र को समाप्त कर दिया। इसके अलावा हनुमान समझ गए कि वह हर बार पुनर्जन्म लेंगे। रामायण की यह कथा समानांतर ब्रह्मांडों के अस्तित्व का सुझाव देती है, जहाँ घटनाएँ अनंत रूप से दोहराई जाती हैं। यह दया और प्रसन्नता को प्रोत्साहित करती है, क्योंकि भगवान राम के जीवन की घटनाओं को माना जाता है कि वे इस क्षण में विभिन्न ब्रह्मांडों में हो रही हैं। यद्यपि ये अवधारणाएँ जटिल लग सकती हैं, वे हिंदू विश्वास में समय की शाश्वत और चक्रीय प्रकृति को उजागर करती हैं। एक अन्य कहानी जो बहुब्रह्मांड का वर्णन करती है, वह श्री कृष्ण और ब्रह्मा के बीच की है। हिंदू दर्शन में अवतार की अवधारणा उस सुप्रीम बीइंग, परम सत्ता के भौतिक संसार में सजीव रूप में प्रकट होने को दर्शाती है। कृष्ण भगवान विष्णु के आठवें अवतार हैं। अन्य जागरूक व्यक्ति जो विभिन्न आध्यात्मिक तकनीकों का अभ्यास करते हैं, उन्हें अपनी चेतना को उठाने के लिए अवतार अपनी दिव्य उद्देश्य को प्रारंभ से ही जानते हैं। ब्रह्मा भौतिक ब्रह्मांड के निर्माता हैं और एक उच्चतर आयाम जिसे ब्रह्मलोक कहा जाता है में निवास करते हैं। जब सुप्रीम बीइंग ने भौतिक तल पर जन्म लिया, तब भी ब्रह्मा को यकीन नहीं था कि वह वही है। कृष्ण की परीक्षा लेने के लिए ब्रह्मा ने उनके सभी दोस्तों को उस समय अपहृत कर लिया जब वे वृंदावन में खेल रहे थे, जहाँ कृष्ण ने अपना बचपन बिताया। कृष्ण ब्रह्मा की योजना से अवगत थे।
खुद को अपने दोस्तों में बदल लिया, जिससे सब कुछ सामान्य प्रतीत हुआ। जब ब्रह्मा लौटे तो वह कृष्ण को अपने दोस्तों के साथ देखकर हैरान हो गए और यह नहीं समझ सके कि यह कैसे संभव है। वह कृष्ण के पास गए, जिन्होंने तब अपनी सच्ची प्रकृति को सुप्रीम बीइंग के रूप में प्रकट किया। कृष्ण ने ब्रह्मा को बताया कि वे ब्रह्मा की योजना से अवगत थे और इसे प्रकट होने दिया ताकि सत्य सामने आ सके। कृष्ण ने ब्रह्मा को बताया कि वह इस ब्रह्मांड में अकेले ब्रह्मा नहीं है और अनगिनत ब्रह्मांड हैं। प्रत्येक ब्रह्मांड एक विशाल ब्रह्मांडीय महासागर में एक बुलबुले की तरह है और इस अवधारणा को प्राचीन हिंदू कला में चित्रित किया जा सकता है। इन कहानियों के बावजूद मुख्य धारा के इतिहासकारों और शोधकर्ताओं ने इन प्राचीन अंतर्दृष्टियों को उचित मान्यता नहीं दी है। हमारे लिए यह हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम इस प्राचीन उन्नत ज्ञान और सुंदर समझ को दुनिया भर में साझा करें। यदि आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो बाईं ओर के वीडियो पर क्लिक करें और यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप दाईं ओर के सर्कल पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं।